दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे question number 23 of chapter NPO from the book T S Grewal 2021 edition. तो आइए दोस्तों क्वेश्चन रीड करते हैं। From the following information prepare subscription account for the year ended 31 March 2021। Information हमें गिवन है दोस्तों, subscription in arrear that is outstanding subscription and subscription in advance. तो यहाँ दोस्तों ये ओपनिंग में बता रखा है आपको कितने थे बैलेंसेस और क्लोजिंग के बैलेंस कितने थे। तो ओपनिंग में आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन बीस हजार एंड एडवांस तेरह हजार थी एंड क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग अठारह हजार एंड क्लोजिंग एडवांस ग्यारह हजार रुपए हमें गिवन है। इसके बाद कहता है in the year ending thirty first March 2021 subscription received two lakh ten thousand rupees और इस दो दस में से दोस्तों कहता है छह हजार रुपए of arrear from previous year. तो छह हजार रुपए तो पिछले साल का हमें रिसीव हुआ है and subscription in arrear of previous year were return of four thousand rupees. इसका मतलब दोस्तों ये कहता है कि जो सब्सक्रिप्शन इन एरियर थी पिछले साल ओपनिंग में कितना था बीस हजार रुपए, तो कहते हैं इस बीस हजार रुपए में से during the current year six thousand rupees तो हमें रिसीव हो चुके हैं और चार हजार रुपए वो हम रिटर्न ऑफ कर देंगे। इसका मतलब ये चार हजार हमें कभी भी रिसीव नहीं होंगे, तो ये हमारा सीधा लॉस हो जाएगा। इसे हमें सब्सक्रिप्शन रिटर्न ऑफ करके सब्सक्रिप्शन अकाउंट में दिखाना होगा क्रेडिट साइड में। तो इसका मतलब बीस हजार में से दस हजार रुपए का हिसाब अगर निकाल दिया जाए तो दस हजार रुपए ऐसे हैं प्रीवियस ईयर के जो अभी भी NPO को रिसीव नहीं हुए, that is ये स्टिल आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन के तौर पे दिख रहे होंगे। कब? इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस को। तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन हमें जो दी हुई है ये क्लोजिंग में अठारह हजार रुपए, इस अठारह हजार में से ये हमें टोटल सब्सक्रिप्शन दी हुई है आउटस्टैंडिंग अठारह हजार। अगर इसकी बाइफर्केशन करेंगे हम तो इसमें से दस हजार रुपए तो दोस्तों ये वाला प्रीवियस ईयर का स्टिल आउटस्टैंडिंग चल रहा है इकतीस मार्च इक्कीस को, तो इसका मतलब अठारह में से दस पिछले साल का है, तो करंट ईयर का कितना अमाउंट NPO को रिसीव नहीं हुआ होगा इस साल, तो डेट is वो होगा हमारा करंट ईयर का आठ हजार रुपए। ठीक है दोस्तों, तो ये हमने एनालिसिस करा यहाँ पे इस पूरे क्वेश्चन का कि कैसे कैसे चीजें इस क्वेश्चन में गिवन है। आइए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। देखिए दोस्तों सब्सक्रिप्शन अकाउंट आप बनाएंगे, यहाँ पर आपको टू बैलेंस बीडी ओपनिंग में जो आउटस्टैंडिंग था बीस हजार यहाँ दिखाएंगे। यहाँ पे आप बाय बैलेंस बीडी ओपनिंग में जो आपको एडवांस, यहाँ दोस्तों आपको दिखाना होगा एडवांस सब्सक्रिप्शन जो कि कितनी थी तेरह हजार रुपए। उसके बाद बाय बैंक आपको दो लाख दस हजार रिसीव हुआ था और इस बार क्वेश्चन में एक नई इंफॉर्मेशन गिवन है सब्सक्रिप्शन रिटर्न ऑफ की, तो वो आप इधर क्रेडिट साइड में by subscription return of four thousand rupees दिखाएंगे because ये हमें फ्यूचर में रिसीव नहीं होने वाले। इसके बाद बाय बैलेंस सीडी यहाँ आप आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन दिखाएंगे अठारह हजार रुपए टोटल। अगर आप दिखाना चाहें यहाँ पे प्रीवियस ईयर का तो आप इस तरीके से दिखा सकते हैं कि उन्नीस बीस और 20-21 का सेपरेटली अमाउंट कितना है। तो अगर इसे आप दिखाना चाहें तो 19-20 में आपको पता है बीस हजार रुपए में से छह हजार तो आपको इस दो लाख दस में रिसीव हो गए होंगे और चार हजार रिसीव नहीं होंगे। तो यहाँ पर आपको दस हजार रुपए तो पिछले साल का स्टिल आउटस्टैंडिंग होगा और आठ हजार रुपए ये करंट ईयर का दिख रहा होगा, जैसा कि मैं ऑलरेडी आपको पहले क्वेश्चन पढ़ाते वक्त डिस्कस कर चुका हूं। तो आप इस अठारह हजार को इस तरीके से भी दिखा सकते हैं फॉर प्रॉपर प्रेजेंटेशन। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों टू बैलेंस शीट में आप क्लोजिंग में कितना एडवांस सब्सक्रिप्शन था ग्यारह हजार यहाँ दिखाएंगे और उसके बाद आप यहाँ क्रेडिट साइड का टोटल करेंगे टू लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड आ जाएगा, यहाँ भी आपका आएगा two lakh forty five thousand rupees. और उसके बाद आप ये डेबिट साइड में बीस और ग्यारह हजार माइनस करेंगे तो you will get two lakh fourteen thousand rupees as the balancing figure and it will be your answer. तो I hope दोस्तों आप सबको ये सॉल्यूशन समझ आया होगा। तो आप सभी सॉल्यूशन को नोट डाउन करें। एंड दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अगर आपका इस क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस के बारे में आपको पता चल सके। Bye everyone.